नमिश्कार दोस्तू, आप देख रहे हैं टेक्निकल गुरूजी, जी नहीं, आप देख रहे हैं टेक्न समाचाळ यूट्यूब चैनल और आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इंपोर्टन बहुत ही खास चैनल के बारे में और उस आत्भी के बारे में जिसने ये चैनल स्टार कि आज यहाँ यह बात हो रही है टेक्निकल गुरुजी यूट्यूब चैनल की और उसके फाउंडर गौरफ जौधरी की तो जैसे कि आप जानते हैं टेक्निकल गुरुजी अभी इंडिया के सबसे नंबर वन यूट्यूब टेक चैनल है हिंदी में और बहुत ही सक्सेस्फुल रहे हैं बहुत ही शॉर्ट टाइम में इन्होंने यह मुकाम हासल किया है तो आज दोस्तों हम जानेंगे गौरफ चौ चैनल से क्या-क्या पा सकते हैं क्या-क्या पाते आ रहे हैं और क्या-क्या एक्सपेट कर सकते हैं यह सारे चीरोस चीजों के बारे में हम आज बात करेंगे तो चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्लीज आप हमारे चैनल टेक्स हमा गौरफ चौधरी की, गौरफ चौधरी जो है, वो 25 साल के है, ये एक इंडियन है, लेकिन रहे हैं दुबबाई में, इस स्टडीज में ये बहुत ही तेज रह चुके हैं, बश्मन से ही, और इन्होंने बीटेक किया है, इलेक्ट्रोनिक्स में, और एमटेक किया है, माइक्रो इलेक्ट्रोनिक्स में, गौरफ ने टेक्निकल गुरुजी चैनल जो है, अजर होबी स्टार्ट किया था, 18 अक्टोबर 2015 को, और आपको सुनके या जानके, ये आशरिया होगा, या फिर अल्रेडी आप जानते हैं, कि 7 डिसमबर 2016 में, टेक्निकल गुरुजी जो है, वो तो दोस्तों चलिए देखते हैं, यह जो चैनल है, टेक्निकल गुरुजी, कैसे स्टार्ट हुआ, दोस्तों प्रावल शर्मा जो है, वो एक क्यूट्जीबर हैं, और इनके एक बहुत ही पैमिस चैनल है इसका नाम है, शर्मा जी टेक्निकल जिसमें कि यह हिंदी में, टेक प्रवेल शर्मा जी को रिक्वेस्ट किया था कि उनके यूट्यूब चैनल में टेक्निकल गुरुजी का उसका एक इंट्रोडक्शन या फिर एक प्रमोशन करने के लिए तो प्रवेल शर्मा जी बहुत ही खुले दिल के साथ इस प्रवेसल को एकसिप्ट किया थे और उनकी इस चैनल में ही टेक्निकल गुरुजी का सबसे पहला विडियो जो है उन्होंने लॉंच कर दिया था शर्मा जी टेक्निकल गुरुजी का जो वीडियो आते रहते थे वह बहुत ही पॉपुलर हुए लोगों ने बहुत साथा पसंद किया उसको और कुछ दिन बाद टेक्न इतना जादा बढ़ने लगा कि आज की डेट में वो करीबन सात लाग के उपर इनके सब्सक्राइबर्स है और अगर आप सोचल ब्लेट की माने तो ये भाई साब चार हजा से पांस हजार सब्सक्राइबर्स डेली आड़ कर रहे हैं और ये जो ग्रोथ है ये एक्स्पोनेंशली बढ़ रहा है अब चलिए दोस्त देख लेए टेक्निकल गुरू जी इतना फास्ट ग्रो कैसे कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं सबसे पहली बात किया है रान हम अची कोई इंसान के लिए वह समझने हैं और गौरव हर वीडियो के साथ हर टेक्नOLOGY के EXPLAIN करते हैं तो इतने REAL-LIFE EXAMPLE के साथ जुड़ते हैं अपने वीडियो को, अपने EXPLAINATIONS को तो उसको समझने में और भी आसानी होती है यह डेली वीडियो लाते हैं अपने चैनल में डिफरेंट के वीडियो लाते हैं डेली जो एक नया टॉपिक एक्स्प्लेन करते हैं उसके साथ-साथ टेक्टॉक्स में जो उनका सेक्षिन है उसमें डेली नीज भी लाते हैं बहुत सारे इंट्रेस्टिंग नीज भी लाते हैं और सबसे बड़ी बात है कि इनके वीडियो जो हैं वो बहुत ही यूनीक होते हैं और आप देखिएगा ये कोर टेकनोलोजी के बारे में सिखाते हैं तो दोस्तों ये साफ साफ पता चलता है कि ये सारे चीज ऐसे ही नहीं आ जाते यूट्यूब में उनके चैनल में ऐसे ही अपलोड नहीं हो जाते हैं बहुत मेहनत करना पड़ता है और इनके पीछे इसके पीछे सबसे बड़ा जो रिजन है सबसे बड़ा जो कारण है ये सकसेस के पीज़े वो सिर्फ एक ही चीज है वो है हार्ड वर्थ और कुछ नहीं तो दोस्तो जैसे कि आपने देखा कि गौरव ने ये टेक्निकल गुरूजी चैनल जो है वो अपने एक होबी की तरह स्टार्ट किया था लेकिन आज वो कुछ पैसा भी उससे कमा रहे हैं ये दोस्तो एक बड़ा ही इंस्पिरेशन है नए यूट्यूबर्स के लिए जो कि टेक्निकल गुरूजी को देखके सीख सकते हैं कि कैसे प्रेजन करना होता है चीज लोगों के सामने तो मैं अपनी तरफ से तो बहुत बहुत थेंक्यूव करना चाहूंगा गौरूफ को ये टेक्निकल गुरूजी जो चैनल है ये चैनल हम लोगों को गिफ्ट करने के लिए दोस्तो अगर आप एक नए यूट्यूबर हैं तो आप गुरूजी से इंस्पिरेशन लीजे गुरूजी जैसे वीडियो बनाते हैं जैसे प्रेजन करते हैं जैसे रेगुलर हैं तो वो इंस्पिरेशन आप ले सकते हैं और जितने फास्ट इतने ग्रो किया है लग बहुत बहुत एक inspiration इंसान है, बहुत एक inspiration channel है, दोस्तों मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि आप पहले शुरू से ही ऐसे के पीछे भागेंगे तो आपको success शायद ना मिले, अगर आप hard work करेंगे तो पैसा आपके पीछे आएगा, अपने passion को आप grow कीजिए अपने passion के साथ, आप क channel है, तो आशाय करता हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, तो प्लीज उसे like और share कीजिए, और प्लीज हमारे channel टेक्समाचार को subscribe कीजिए, और कोई भी अगर आपके मन में सवाल है, या फिर suggestion है, तो उसको comment box में जलूली के